घृणा को इंग्लिश में क्या कहते हैं ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। घृणा का मतलब होता है किसी से नफरत करना। तो घृणा को इंग्लिश में आप Hatred, hate या disgust कह सकते हैं। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि हमें किसी से भी घृणा नहीं करनी चाहिए तो आप कह सकते हैं we should not hate anyone. We should not hate anyone या we should not have hatred for anyone. या अगर आप ये कहना चाहें कि नफरत या घृणा एक नकारात्मक भावना है तो आप कह सकते हैं hatred is a negative emotion. Hatred is a negative emotion.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।